ओके, तो अगर हमने नए वाटर कलर्स बाय करे हैं तो उसके रिगार्डिंग हम यहाँ पर shade card बनाना सीखते हैं। और अगर आपने नए भी नहीं करें बाय तो भी यहाँ पर हम पुराने वाटर कलर्स अगर आपके पास है तो एक बार shade card बनाना आपको ज़रूर आना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो दो पैन्स हैं ये मैं आपको दिखा रही हूँ, इस वजह से दिखा रही हूँ कि shade card का साइज जो रहेगा वो हम वेरी कर सकते हैं इन पैन्स के अकॉर्डिंग। ठीक है, छोटा जो साइज है उसके अकॉर्डिंग छोटा shade card बन जाएगा, और अगर हम बड़ा हमारे पास पैलेट है तो उसके अकॉर्डिंग हम बड़ा shade card बनाएंगे। ठीक है, डिपेंड करता है नंबर ऑफ कलर्स कितने हैं आपके पास, उस पर डिपेंड करता है कि आपका shade card कितना बड़ा होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर पैलेट के हिसाब से ही हमको जो है पेपर को कट करना है। ओके, तो यहाँ पर हम सबसे पहले कट कर लेंगे पेपर। पेपर हमको यहाँ पर कौन सा लेना है, watercolor पेपर लेना है। देखिए, क्योंकि हम वाटर कलर्स में काम कर रहे हैं। ठीक है, आपके पास watercolor पेपर नहीं है तो आप नॉर्मल आइवरी शीट यूज कर सकते हो, लेकिन थिक होनी चाहिए शीट। यहाँ पर मैंने यूज करा है, वो मैंने यूज करा है cold press water colour paper. सभी जो मटेरियल है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर ऐड कर दूंगी। साइज उतना बड़ा ले लेना है जितना पैलेट के अंदर आ जाए, क्योंकि मुझे पैलेट के अंदर रखना बहुत पसंद है शेड कार्ड्स। ठीक है, तो डिपेंड करता है अपनी पर्सनल चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है ये। यहाँ पर मैं अपना जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ, अपनी नॉलेज शेयर करती हूँ। तो सबका एक्सपीरियंस और सबका नॉलेज डिफरेंट होता है, तो उसके अकॉर्डिंग आप जा सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो ट्यूब पेंट्स हैं इसके रिगार्डिंग मैंने फिलिंग का वीडियो बनाया था आप लोगों के लिए, तो वो आप लोगों ने अगर नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। पैलेट के अंदर किस तरह से फिल करना होता है वो मैंने बनाया था। तो जब हम पैलेट के अंदर फिल कर देते हैं उसके बाद यूजुअली ये वाला स्टेप मैं फॉलो करती हूँ कि मैं shade card बनाती हूँ। ठीक है, तो ये जो ट्यूब्स हैं ये बहुत ही स्मॉल नंबर की ट्यूब्स हैं, जैसा कि मैंने उस वीडियो में भी बताया था। तो डिपेंड करता है आप कोई से भी ट्यूब्स आपके पास हो, कोई से भी पेंट्स आपके पास हो। यहाँ पर हम सीख रहे हैं कि watercolor के अंदर हम किस तरह से shade card बना सकते हैं। ठीक है, shade card जो बनाना है यहाँ पर मैं बताऊंगी आपको केवल कि किस तरह से हमारे पास shade card होना चाहिए जिससे हमको कलर की नॉलेज हो, जो कलर्स हमारे पास एटलीस्ट आए हैं। ठीक है, क्योंकि पैन में जब आप एक बार शेड पेंट्स भर लेते हो तो वहां पर कहीं भी लिखा नहीं होता है कि ये कौन सा कलर है। ठीक है, तो इसलिए बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर शेड्स ले लेंगे। ठीक है, नंबर वन पैन के अंदर जो मैंने शेड यहाँ पर ऐड कर रखा है वो सबसे पहले मैं लगा दूंगी, क्योंकि किन चीजों की जरूरत रहती है हमको, एक चीज का ये ध्यान रखना है कि सीक्वेंस में होना बहुत ज्यादा जरूरी है। आपने जो पेंट्स लिए हैं उन पेंट्स को लगाएंगे हम सीक्वेंस के अंदर। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दो टेक्निक यूज करती हूँ मैं, एक सैचुरेटेड फॉर्म लगा लेती हूँ पेंट का और एक उसको डाइल्यूट करके मैं नीचे ले जाती हूँ।
तो इससे मुझे आइडिया हो जाता है कि ये जो मेरे पेंट्स हैं ये कौन कौन से कलर्स के हैं। तो जब हम पेंटिंग करते हैं तो हमारे पास shade card होना बहुत ज़रूरी है, मैं ऐसा मानती हूँ, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो वो सैचुरेटेड फॉर्म के अंदर पेंट लगा लेंगे और नीचे करते करते उसको डाइल्यूट कर देंगे वाटर ऐड करके, ठीक है। तो इससे हमारे पास दोनों फॉर्म में आ जाएगा पेंट, जो डाइल्यूटेड है वो भी पता चल जाएगा हमको कैसा लुक देता है वो, और सैचुरेटेड अगर आप यूज करते हो तो वो भी आपको पता चल जाएगा कैसा लुक आपको देता है पेंट। क्योंकि आपके पास अगर पैलेट है तो आपके पास shade card होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं ऐसा मानती हूँ। इससे हमारी जो है क्लियरिटी आती है हमको, हम जब पेंटिंग कर रहे होते हैं हमको पता होता है कि हमारे पास ये वाले पेंट्स हैं और हमको ये वाले पेंट्स लगाने हैं हमारी पेंटिंग के अंदर, है ना। तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अब यहाँ पर जो है हम एक एक के बाद एक जैसा हमारे पैलेट के अंदर सेट है उस अकॉर्डिंग हम यहाँ पर shade card के अंदर हमारे पेंट्स को लगा देंगे, ठीक है। तो पेंट्स को लगा, सबसे पहला स्टेप रहता है कि shade card को कट करना, और सेकंड स्टेप रहता है कि पेंट्स को आपको लगा देना अकॉर्डिंग टू। अच्छा, अब यहाँ पर आप बॉक्सेस भी बना सकते हो। अगर आपको लगता है कि बहुत ही नीट नीट एंड क्लीन बनना चाहिए आपका shade card, बहुत ही सुंदर बनना चाहिए आपका shade card, तो आप यहाँ पर स्केल यूज करके जितने भी आपके पास कलर्स हैं उस उतने आप बॉक्सेस क्रिएट कर सकते हो, ठीक है, रेक्टेंगल्स क्रिएट कर सकते हो और उन रेक्टेंगल्स के अंदर आप इस तरह से shade card को लगा सकते हो। मैंने यहाँ पर बहुत सिंपल रखा है क्योंकि मेरे को तो अक्सर ही बनाना रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर जब आपके कलर्स जो है, पेंट्स जो है वो ड्राई हो जाते हैं एकदम अच्छे से, तब हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, पेन लेंगे, सिंपल ऑर्डिनरी यहाँ पर मैंने बॉल पेन ये लिया है और उससे मैं जो मेरा कलर है उसका नंबर भी लिख दूंगी और उसी से मैं उस कलर का नाम भी लिख दूंगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो कलर्स मेरे पास हैं वो हैं crimson lake, vermilion hue, yellow ochre, permanent yellow light, permanent green, viridian hue, cobalt blue, Prussian blue, burnt sienna और बर्न्ट अंबर, ये कलर्स हैं, ठीक है। इसके अलावा व्हाइट और ब्लैक भी था, लेकिन व्हाइट और ब्लैक जो है उसका मैंने उसका मैंने shade card के अंदर डिटेल्स नहीं ऐड किया है क्योंकि वो मुझे इतना जरूरत नहीं थी उसकी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जो है सभी कलर्स के नाम लिख लिए हैं और सभी कलर्स को मैं नंबर के हिसाब से यहाँ पर आ, अच्छे से नोट कर लूंगी, क्योंकि देखिए क्या रहता है, गड़बड़ क्या करते हैं हम हम पैलेट भर लेते हैं लेकिन हम shade card बनाते नहीं हैं, तो हमको आइडिया ही नहीं लग पाता है कि कौन सा ब्रांड का पैलेट हमने भरा है और कौन से ब्रांड का हमारे पास पेंट्स है और जब वो पेंट्स पेपर के ऊपर आते हैं तो क्या रिजल्ट देते हैं, ठीक है। तो वहां बहुत ज्यादा गड़बड़ होती है, वहाँ बहुत ज़्यादा हमको बाद में परेशानी होती है। तो उस चीज़ को हम ओवरकम करेंगे पहले ही। तो इस तरह से यहाँ पर shade card बना लेंगे। बहुत ही सिंपल है, आपको हार्डली फाइव टू टेन मिनट्स लगेंगे shade card बनाने में। उसके साथ साथ मैं क्या करती हूँ, ऊपर नाम लिख लेती हूँ। तो जैसे यहाँ पे मैंने Holbein Artist water colour नाम लिख दिया। तो अगर shade card इधर उधर रख भी दूंगी तो मुझे पता चलेगा कि हाँ, इस पैलेट के अंदर मुझे shade card रखना है और ये इस पैलेट का shade card है, ठीक है। तो अभी तो मेरे पेंट गीले हैं, नहीं तो मैं पैलेट के अंदर इसको रख देती हूँ और इसी को फिर मैं यूज करती हूँ। तो इस तरह से shade card बनाएंगे, बहुत ही ज्यादा यूजफुल होता है। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.